हर्याना में विधान सभाच जनौ से पहले वरिष शुनीता किरन चौधरी ने बीजेपी का दामन थाम लिया है किरन चौधरी अपनी बेटी शुती के साथ बीजेपी में शामिल हुई किरन चौधरी ने कहा कि मैं कौधरी की बहुत समर्पित कारकृता थी मैंने कड़ी मैनच से अपना जीवन कौधरी को समर्पित कर दिया लेकिन कुछ सालों में मैंने देखा कि हर्याना कौधरी एक व्यक्तिकत केंदरित पार्टी बन गई है वे नहीं चौहते थे कि कौंग्रेस आगे बढ़े और उन्होंने ऐसी नीतियों का पालन किया तो आप समझ सकते हैं कि हर्याना में कौंग्रेस कभी आगे नहीं बढ़ पाती उनके कारण बड़े नेताओं ने पार्टी छोड़ दी मैंने ये कदम ये सुनेश्चित करने के लिए उठाया है कि मेरे कारकृताओं को उनके उच्चित अधिकार समान अधिकार मिले इसके आगे करन चौधी ने कहा कि आज मैंने ये फैसला इस ले लिया क्योंकि प्रधान मंत्री नरेद मोदी ने 2047 तक विक्सित भारत का संकल प्लिया है मुझे पूरा विश्वास है कि भारत दुनिया में चमकेगा प्रधान मंत्री द्वारा जन कल्यान कामों की वज़े से ही दिल्ली में तीसरी बार वीज़ेपी की सरकार वरी मैंने पूर्व सीएम खटर के साथ काम किया है हमारे वीच बहुत कड़वाहा छुआ करती थी लेकि जिस तरह सुनोंने काम किया वो मेरे लिए प्रेणा का स्त्रोध रहा पतादेवई हर्याना कॉंग्रेस के पूर्वरेता किरन चौधरी की बेटिश्टी चौधरी रे भाशबा में शामिल होने के बात कहा कि मैं प्रधानमंत्री सिर्फ प्रेरी थू चिनोरे देश के कल्याड के लिए इतिहासिक फैसले लिए और भारत का नाम दुनिया भर में रोशन किया है यह हमारे लिए गर्व की बात है कि पियम मोदी और पूर्वर सीयम खटर ने चौधरी बंसिलाल के साथ काम किया है जिस तरह बंसिलाल ने मेहनत की हम भी उसे तरह मेहनत से भाशबावे शामिल हो रहे हैं एक बारी जॉइनिंग हो जाए तो मैं आपके सब सवाल लोंगी लेकिन आज जैसे आप देख रहे हैं कि एक सेलाब उमड के आ रहा है और ये इसलिए क्योंकि भाशबा की जो नीतिया रही है देश और प्रदेश को आगे बढ़ाने के लिए प्रदान मंत्री जी को जो बार बार लोग चुन रहे हैं वो एक इसी में अपने आप में प्रमान है कि किस तरीके से लोग प्रियता आज के दिन भाशबा की बढ़ती जा रही है और इसी के कारण आज सारे की सारे आज इखटे होए हैं इसी जोश के साथ इसी नई उर्जा के साथ कि हम सब इखटे होकर इमानदारी के साथ भाजपा को मजबूती दे बताधी किरन चौधरी और शूती ने मंगलवार यानि 18 जून को ही कॉगरिस से इस्तिफा दे दिया था उन्होंने पाठी की राष्ट अधक्ष मलिका अर्जुन खडगे को इस्तिफा पेचा इसमें उन्होंने लिखा कि यहां पाठी को नीजी जाकर की तरह चलाया जा रहा है मेरा आपमान किया गया पताया जा रहा है कि लोगसभा एलक्षन में मैं आपनी बेटे शूती को भिवानी महिंद्रगर से टिकेट ना मिलने के बाद से गिरन चौधरी से नाराज चल रही थी आपको मारा वीडियो कैसा लगा हमें आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए तेश्तुन्या की तमाब अभी प्रूत लखन की हाच्छोटी बड़ी ख़बर के लिए डियोस टेटे नल को सब्सक्राइब करना पिल्कुल भी ना भूले